रेलवे जंक्षन के प्लेट फार्म नंबर एक पर प्रयागराज एक्सप्रेस का 40 वा सालगिरह बड़े धुमधाम से मनाया गया प्रयागराज जंक्षन से नई दिली जाने वाली प्रयागराज एक्सप्रेस 16 जुलाई को 40 वर्ष की हो गई प्रियागराज एक्स्प्रेस का संचालन पहली बार 16 जुलाई 1984 को ही हुआ था आपने बहुत कम ही सुना होगा कि किसी ट्रेन का बर्थडे मनाया जाता है लेकिन प्रियागराज शहर में एक खास ट्रेन है इसका हर साल लोग बर्थडे मनाते हैं यह इतना खास होता है कि इसमें आम लोगों के अलावा रेलवे के अधिकारी भी शामिल होते हैं जिस तरह किसी इनसान के जन्मदिन पर बकाइदा केक काटा जाता है और उसके बाद जश्न मनाने की प्रक्रिया होती है वैसे ही इस विशिश ट्रेन की वर्षगांट पर किया जाता है इस मौके पर ट्रेन चलाने वाले लोगों पाइलिट गार्ड को भी समानित किया गया बता दें कि दिली से जोडने वाली वी आईपी ट्रेन प्रयाग राज एक्सप्रेस का आज बर्तरे है सन 1984 को या ट्रेन पहली बार संगम नगरी से दिली के लिए रवाना हुई थी चालिस वर्ष के बाद आज ही प्रयाग प्रयाग राज वासियों सहित अन्य जगों के लोगों के लिए यह ट्रेन खास है दिली जाने वाले लोगों में शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने इस ट्रेन में सफर न किया हो सबसे बड़ी बात यह है कि सुविधा, सुरक्षा, टाइमिंग, स्पीड, हर चीज में यह ट्रेन नमबर वन है प्रयागराज एक्सप्रेस जब शुरू हुई तब इसमें कुल सत्रह कोच थे उस दोरान इसका उदगाटन ततकालीन मंत्री राजेंदर कुमारी बाच पे इने किया था बताया जाता है कि उन्हीं के प्रयास से ट्रेन का संचालन शुरू हुआ था तब ट्रेन में लाल रंग के कोच थे इसके बाद वर्ष 2003 में प्रयागराज एक्सप्रेस में नीले वाले ICF कोच लगे यह NCR की पहली ट्रेन है जिसे ISO 9001 सर्टिफिकेट मिला 2016 में प्रयागराज को LHB रेक मिला यह देश की सबसे लंबी ट्रेन है जिसमें LHB के 24 कोच लगते है इसकी लंबाई तकरीबन 600 मीटर है खास यह भी है कि इलाहबाद में हाई कोट और गंगा यमुना की संगम की ख्याती के कारण बड़ी संख्या में लोगों का दिली से प्रयागराज रोजाना आना होता है विदेशी सैलानी भी दिली उतरने के बाद प्रयागराज आने के लिए विभिन विकल्प ढूंडते हैं अभी तक प्रयागराज से दिली जाने वाली ट्रेन ने अपना स्थान नमबर वन बनाया है आज इस मौके पर पुरी ट्रेन को दुलहन की तरह सजाया गया था केक काटने के बाद समय से हरी जंडी दिखा कर इसे रवाना किया गया ट्रेन के 35 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर प्रयागराज एक्सप्रेस पर एक डाक्यूमेंटरी मैं प्रयागराज एक्सप्रेस भी बनाई जा चुकी है खास बात यह है कि प्रयागराज एक्सप्रेस NCR की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली ट्रेन है